श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। आज मैं आपको लेके आई हूँ एक ऐसा मंदिर जिसके दर्शन मात्र से हो जाती है सारी मनोकामना पूरी। हाँ, ये बहुत ही चमत्कारी मंदिर है क्योंकि यहाँ पर किसी ने शिवलिंग को स्थापित नहीं किया, ये स्वयंभू शिवलिंग है और इसकी महत्वता इतनी ज़्यादा अधिक है कि यहाँ पर आकर अगर हम इनके दर्शन मात्र भी कर लेते हैं तो भोलेनाथ हमारी सारी मनोकामनाएं पूरी कर देते हैं। तो आइए हम भी इस महादेव के दर्शन करें और अपनी मनोकामना बोलें ताकि जल्द से जल्द वो हमारी मनोकामना पूरी कर दें। विशाल क्षेत्र में फैला हुआ ये मंदिर और इसके पीछे है एक बहुत ही अलौकिक कहानी। पहले ये जगह वीरान हुआ करती थी, यहाँ पे एक कब्रिस्तान हुआ करता था और यहाँ पर कब्रिस्तान होने की वजह से बहुत कम लोग रहा करते थे। आसपास का पूरा का पूरा क्षेत्र खाली था और बीच में दो चार घर थे जिन्होंने घर पहले से बनाया हुआ था, वो लोग रहने को बेबस थे, छोड़ के जा भी नहीं सकते थे क्योंकि कब्रिस्तान था तो लोगों को रात में बच्चे की रोने की आवाज़ आती थी और कुत्ते भौंकते थे और लोगों को बहुत डरने आवाज़, पायल की छमछम, अजीबोगरीब आवाज़ें सुनाई पड़ती थी। लोग बहुत आतंकित थे, बहुत डरे सहमे रहते थे। फिर कुछ दिनों के बाद लोगों के घर में पत्थर बरसने शुरू हो गए। लोगों में आतंक का साया बढ़ता ही जा रहा था, लोग डरते ही जा रहे थे कि आखिर पत्थर फेंक कौन रहा है सबके घर में। लोगों ने एकजुट बनाई और सबने पहरा देना शुरू किया। सभी लोग पहरा देते पर फिर भी पत्थरों की बारिश जारी रही। सबने देखा पर किसी को भी कोई भी नहीं दिखा कि पत्थरों की बारिश आखिर कौन कर रहा है। फिर सबने जब भगवान जी के पास जाकर प्रार्थना करी अपने अपने सारे लोगों ने, तो किसी एक अच्छे इंसान को भगवान स्वप्न में आए और कहा कि मैं नाग देवता हूँ, मेरी स्थापना करो, मैं किसी का बुरा नहीं चाहता, मैं केवल पूजन चाहता हूँ। फिर लोगों ने, उस व्यक्ति ने गांव के बाकी लोगों को ये बात बताई और उसके बाद बाकी सारे लोग जब उस कब्रिस्तान में आए तो वहाँ पर देखा एक बहुत ही बड़ा विशालकाय पत्थर नागराज के रूप में उन्हें दिखा। आइए मैं भी आपको दर्शन कराती हूँ। बिल्कुल केदारनाथ के स्वरूप जैसा ही ये पत्थर है, विशालकाय नागराज के रूप में, और साथ में है वहाँ पर शिवलिंग।
वहाँ पे उन्हें शिवलिंग भी दो दिखाई, एक सती शिवलिंग है, एक हरिहर शिवलिंग। फिर लोगों ने इनकी पूजा आराधना शुरू कर दी। पहले तो ये जगह बिल्कुल एकांत निर्जन स्थान था, पर फिर बाद में धीरे धीरे भगवान की कृपा से भीड़ बढ़ती गई, लोगों में भय हटता गया और आज ये एक विशालकाय mandir में परिवर्तित हो चुका है। तो आप भी ऐसे भगवान शंकर आदिदेव महादेव के दर्शन करें और अपनी मनोकामना अवश्य बोलें और वो आपकी मनोकामना अवश्य पूरी करेंगे। जीवन को सफल बनाने के लिए ऐसे अद्भुत, अकल्पनीय, अवर्णनीय शंकर भोलेनाथ के दर्शन करते रहें। जहाँ भी आपको पता चले कि वहाँ पर इस तरह के स्वयंभू शिवलिंग हैं। अगर आपके घर के आसपास भी अगर ऐसे कोई स्वयंभू शिवलिंग हैं तो आप कमेंट करके मुझे बताएं, मैं वहाँ जाके भी उन स्वयंभू mandir का अच्छे से अवलोकन करके उनकी कहानी को दुनिया के सामने प्रस्तुत करूँगी, ताकि लोग उस भोलेनाथ के दर्शन करके अपने जीवन को सफल करें और साथ ही भगवान की कृपा प्राप्त करें और उस जगह की महत्वता जो इतनी अधिक है, जिसका लाभ बाकी लोग जो अनजान हैं वो ले सकें। तो आइए आप सब मेरे साथ एक बार भगवान भोलेनाथ को याद करें, क्योंकि पितृपक्ष चल रहा है और पितृपक्ष में अगर हम भगवान भोलेनाथ को दिल से याद कर लेते हैं तो हमारे पितृ जो हैं वो प्रसन्न हो जाते हैं और आशीर्वाद प्राप्त करते हैं। आइए एक छोटा सा भजन मैं अपने भोलेनाथ को सुनाती हूँ, आप सब भी सुनाएं जब आप अपने शंकर जी के mandir जाएं या ये शंकर जी के दर्शन करें तब। अगर आप गौर से देखेंगे तो आपको इस जो पत्थर आकार के हैं उसमें भी आपको एक आकृति दिखाई पड़ेगी। मुझे तो दिखाई दे रही है, पता नहीं आप ध्यान से देखेंगे तो मुझे लग रहा है आपको भी अवश्य दिखाई देंगे, अवश्य दर्शन देंगे भोलेनाथ। तो आइए एक छोटा सा भजन मेरे भोलेनाथ के चरणों में समर्पित करती हूँ। ओ काशी के भोलेनाथ, ओ काशी के भोलेनाथ, मने थारी याद सतावे रे। ओ काशी के भोलेनाथ, मने थारी याद सतावे रे। हिच क्या ना रुके भोलेनाथ, हिच ना रुके महादेव, मने थारी याद सतावे रे। ओ काशी के भोलेनाथ, मने थारी याद सतावे रे। चलिए फिर मिलते हैं बहुत जल्द एक नए mandir में। आप सबको भी दर्शन का लाभ मिलेगा और आप सब भी भोलेनाथ से जुड़े रहेंगे। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम।